हेलो फ्रेंड्स, तो आज आप देख रहे हैं कि लगातार MARKET में गिरावट है। ओके, nifty 50 को ले लीजिए या फिर हम यहाँ पर nifty midcap को ले लेते हैं, ओके, या फिर हम यहाँ पर nifty smallcap को ले लेते हैं। सब में यहाँ पर लगातार एक ऊपर एक टॉप बनाने के बाद गिरावट होती हुई नजर आई है। तो इसके पीछे का रीजन क्या है? क्या ये जो MARKET है दोबारा इस लेवल पर या इस लेवल पर आ सकती है? ओके, ये जो MARKET है कितने और गिर सकती है और क्या हमें एग्जैक्टली करना चाहिए? क्या हमें बेच के दोबारा यहाँ पर शेयरों को उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर लेना चाहिए? क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, जब MARKET गिरती है तो हमारे पोर्टफोलियो पे भी असर होता है, चाहे थोड़ा सा असर हो या फिर ज़्यादा सा असर हो। ओके, या हमारा पोर्टफोलियो थोड़ा सा गिर रहा हो या ज़्यादा गिर रहा हो, इससे मैटर ही नहीं करता। मैटर क्या करता है? मैटर करता है कि हमारा पोर्टफोलियो किस तरीके से बिहेव करता है। तो उसी चीज़ से रिलेटेड हम यहाँ पर आज बातें करने वाले हैं और मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा कि यहाँ पर हमें सपोर्ट रेजिस्टेंस किस तरीके से यहाँ पर काम करते हुए नजर आते हैं, क्योंकि काफ़ी दिन हो गए मैंने यहाँ पर nifty और smallcap, midcap और इंडेक्सेस से रिलेटेड यहाँ पर वीडियो नहीं बनाई है। तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे और एक एक करके हम सारे इंडेक्सेस को भी देखेंगे, हम एक एक करके यहाँ पर MARKET की चाल को पकड़ेंगे। तो आइए आगे बढ़ते, बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, INVESTFOREVER चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि इस, इस तरीके के वीडियोस आपको डेली बेसिस पे मिलते रहे। और यहाँ पर आ, सबसे पहले nifty 50 की बात कर लेते हैं। nifty 50 देखिए, ऑब्वियस सी बात है, लगातार मैं हमेशा कहता हूँ जब गिरावट हुई थी तब लगातार गिरावट नहीं हुई थी, MARKET ऊपर जा रहा था। अब लगातार अब अगर MARKET ऊपर जा रहा है तो लगातार यहाँ पर ऊंचाई को नहीं छुएगा, बार बार नीचे आता हुआ दिखाई देगा। ओके, जो आप यहाँ पर देख भी रहे हैं। तो इसलिए यहाँ पर जब एक टॉप बन जाता है उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग करना जरूरी होता है। जब टॉप बन जाता है थोड़ा सा कॉशियस रहना जरूरी होता है। कुछ कैंडल्स ऐसी बन रही होती है जो अगर आपने यहाँ पर टेक्निकल सीखे होंगे, जो कि हम अपने यहाँ पर कोर्स जो कराते हैं, ओके, उस कोर्सेज में यहाँ पर बताते हैं कि क्या ऐसी कैंडल्स बनती हुई नजर आ रही है जहाँ पर हमें सेलिंग का सिग्नल मिलता हुआ नजर आ रहा है। तो वो सारी चीजें आपको यहाँ पर आ, काम आती हुई दिखाई देती है। तो सबसे पहले रेजिस्टेंस की बात करें, जब देखिए MARKET ने सारे लेवल तोड़े बट एक लेवल और ऊपर था ये वाला, इस लेवल को तोड़ के MARKET ऊपर गया, एक अच्छी बात थी। बट ये एक जो लेवल है ये काफी बेहतरीन लेवल है और एक रेजिस्टेंस है जो कि यहाँ पर चीजों को ऊपर जाने से शायद रोकेगा थोड़ी देर, और अगर रोकता है तो याद रखिए आपको उसके अकॉर्डिंग क्या करना है, बिहेव करना है। और इस पर्टिकुलर पॉइंट से ये जैसे ही निक-, निकलेगा तो याद रखिए एक और रेजिस्टेंस यहाँ पर सामने है जो कि ये वाला है। ओके, इस रेजिस्टेंस को जब तक क्रॉस नहीं कर रहा MARKET में एक न्यू हाई की तो आप अपेक्षा छोड़ ही दीजिए, जो कि कितने पॉइंट ऊपर है, लगभग लगभग यहाँ पर हम बात करें आ, अभी MARKET one, eighteen one five nine पे चल रहा है, लगभग पाँच, चार सौ पॉइंट के लगभग चार सौ साढ़े चार सौ पॉइंट वो ऊपर हमें यहाँ पर नजर आता है।
कुछ ऐसी कैंडल्स बनी है जो कि यहाँ पर सेलिंग का सिग्नल दे रही है। ओके, तो यहाँ पर क्या करना है एग्जैक्टली उससे रिलेटेड बातें कर लेते हैं। तो देखिए आज MARKET में गिरावट हुई, ओके, और गिरावट होने पर आप अगर इसे, मैं इसे थोड़ा सा आगे बढ़ाऊँगा तो आपको समझेगा कि एक यहाँ पर क्या था, यहाँ पर एक सपोर्ट था, उसी सपोर्ट को यहाँ पर इसने आ, आ, इसने सपोर्ट को रिस्पेक्ट किया और रिस्पेक्ट करके थोड़ा सा ऊपर आता हुआ दिखाई दिया। अगर ये इस वाले पर्टिकुलर लो को, आज का जो लो था 18,133 या अठा, ओके, इसे अगर यहाँ पर तोड़ देता है तो याद रखिए चीजें नीचे आती हुई दिखाई दे सकती है। और नीचे कितनी आ सकती है, तो नीचे आने पर हमें यहाँ पर सपोर्ट जो दिखाई देता है वो सपोर्ट फिर सीधे यहाँ पर दिखाई देता है जो कि 17,965 के आसपास है। तो यहाँ तक MARKET आ सकता है। ओके, तो इसके लिए थोड़ा सा क्या रहना है आपको, प्रिपेयर रहना है। एज वेल एज यहाँ पर अभी मंथली EXPIRY भी है तो थोड़ा सा अगर नीचे आ जाता है तो कोई डरने वाली बात नहीं है। बाकी MARKET की बात करें तो पॉजिटिव है। कुछ चाइना में इशू हुए थे इस वजह से यहाँ पर शायद आज MARKET गिरी, क्योंकि अगर मैं आपको लास्ट ट्रेडिंग सेशन आपको डो जोन्स का दिखाता हूँ तो आपको यहाँ पर दिखाई देगा लगभग 200 पॉइंट, लगभग point five nine percent market यहाँ पर इसकी ऊपर थी। तो इसके हिसाब से हमारी भी MARKET को ऊपर होना चाहिए था, बट एक गैप डाउन होता हुआ नजर आया। उसके पीछे का रीजन चाइना में लॉकडाउन था। ओके, तो इसने अपने लेवल को रिस्पेक्ट किया है तो मोस्ट प्रोबेबली यहाँ से रिटर्न हो सकती है, बट याद रखिए दो रेजिस्टेंस पॉइंट यहाँ पर है। ओके, एक तो 18358 और एक 18429 और 18450 के आसपास का। तो यहाँ पर जब तक इसे क्रॉस नहीं कर रहा तब तक आप यहाँ पर मत सोचिए कि 18,590 के आसपास जाएगा। तो इन इसके बीच में हो सकता है कि MARKET घूमती हुई नजर आए और कभी भी एक दिन आएगा या फिर EXPIRY के बाद या तो ऊपर चले जाएगा, ओके, या फिर यहाँ पर हो सकता है कि एक आध दिन के लिए चीजें नीचे आती हुई दिखाई दे। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, ध्यान देना है। सेम एज इट इज मैं बात करूँगा nifty midcap की। nifty midcap भी देख सकते हैं लगातार यहाँ पर गिरावट हुई। आज इसने एक डोजी भी क्रिएट करी है। मुझे लगता है कि एक जो गिरावट है वो गिरावट यहाँ पर हो चुकी है nifty midcap में। ज्यादा गिरावट होने के चांसेस नहीं है और गिरावट इसमें ज्यादा क्यों हुई है क्योंकि जब रिटर्न की बात होती है तो यही पर्टिकुलर इंडेक्स है जो हमें अच्छे खासे रिटर्न देता हुआ नजर आता है। तो ये इसका एक सपोर्ट है, ओके, 30,747 के आसपास का। अगर गिरती भी है तो शायद यहाँ से टच होके चीजें ऊपर चली जाएगी। तो यहाँ पर याद रखिए जैसे ही इस पर्टिकुलर लाइन को ये क्रॉस करेगा, ओके, एक तेजी होती हुई दिखाई देगी जो कि यहाँ पर भी होती हुई दिखाई दी थी। और midcap को ज्यादा चलने के लिए इस लेवल बत्तीस हजार सौ के लेवल को निकालना बहुत जरूरी है। बट सामने याद रखिएगा बत्तीस हजार पाँच सौ पचानवे का एक लेवल यहाँ पर खड़ा हुआ है रेजिस्टेंस के तौर पे। तो ये कुछ लेवल्स है जो आपको ध्यान रखना है। अगर इनके पास आ के चीजें बार बार लौटती हुई नजर आएगी, इस चीज को ध्यान में रखिएगा। क्यों? क्योंकि आ, काफी लोग ध्यान नहीं देते, आ, वो सोचते हैं कि MARKET ऊपर जा रही है तो ऊपर ही जाएगी। तो रिट्रेसमेंट नाम की चीज होती है, तो रिट्रेसमेंट हमेशा होती रहती है MARKET में और वो होती रहेगी।
smallcap की बात करें, smallcap मुझे अभी पॉजिटिव नजर आता है। 200 डीएमए को भी इसने यहाँ पर आ, रोके रखा है, सपोर्ट लेके रख रखा है। अगर MARKET यहाँ पर गिरती भी है तो हो सकता है नौ हज़ार पाँच सौ चौहत्तर को टच करके फिर एक ऊपर जाए। और इसमें असली तेजी के लिए यहाँ पर सबसे पहला लेवल तो ये वाला लेवल है जो इसे निकालना बहुत जरूरी है, जो कि कितना है नौ हज़ार सात सौ चौरानवे या नौ हज़ार आठ सौ का आप कह सकते हैं। और मेन लेवल ये वाला है जहाँ से ये बार बार चीजें लौटती हुई नजर आ रही है। एक बार नौ हज़ार आठ सौ बहत्तर का लेवल इसने निकाल दिया तो सीधे यहाँ पर दस हज़ार सत्तर की तरफ ये कूच करता हुआ नजर आएगा। और याद रखिए अभी smallcap को और ऊंचाई पे चलना है, तो ये पर्टिकुलर लेवल इसके लिए नजर आता है। बारह हजार की जर्नी तय करनी है, तो smallcap के लिए जर्नी थोड़ी सी महंगी ज़्यादा है। और, और बात करें nifty 50 की और midcap की जर्नी उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर थोड़ी कम है। इसके अलावा हम कुछ इंडेक्सेस से रिलेटेड बातें कर लेते हैं, जैसे कि niftybank को हम बात कर लेते हैं। niftybank यहाँ पर देखिए हाई लगाता हुआ नजर आ रहा है। आज भी यहाँ पर ना के बराबर ही गिरावट है, वो पीएसयू बैंक की वजह से है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं पीएसयू बैंक में किस तरीके से यहाँ पर जंप है और वो अच्छी खासी इस बैंक को यहाँ पर गिरने नहीं दे रहा। अगर बैंक ऑलरेडी अपने हाई पे चल रहा है, ऑल टाइम हाई पे, और अगर गिरता भी है यहाँ से तो यहाँ पर इसके लिए एक सपोर्ट नजर आता है, वो भी कितना, इकतालीस हजार आठ सौ पचास के आसपास। तो इसे टच करके ये फिर दोबारा ऊपर जाता हुआ दिखाई देगा। तो बैंक में मैं यहाँ पर थोड़ा सा क्या हूँ, पॉजिटिव यहाँ पर नजर आता हूँ। nifty psu bank देख लेते हैं, क्यों? क्योंकि यहाँ पर लगातार तेजी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पीएसयू बैंक और यहाँ पर अपने इंडेक्सेस हाई पे चलते हुए नजर आ रहे हैं, बट स्टिल अभी भी हाई पे नहीं गया। इसका जो ऑल टाइम हाई जो इंडेक्सेस का है वो कितना है, एक बार देख लेते हैं। एक मिनट दे दीजिए मुझे, तो यहाँ पर आपको पता चल जाएगी, देख लीजिए। तो जो इंडेक्स का हाई है पांच हजार तीन सौ उनचास, तो याद रखिए आपकी जो रैली होनी है पीएसयू में वो रैली यहाँ तक की होनी है, ओके। और जितने भी शेयर है ना पीएसयू के बैंक के, तो वो इस तरीके की रैली करते हुए नजर आएंगे। क्या लगातार रैली होगी? ऐसा नहीं है, यहाँ पर लगातार तेजी हो ली है, थोड़ा सा यहाँ पर कॉशियस रहिएगा। चीजें नीचे आएगी, नीचे के भाव पे खरीदेगा, क्योंकि ऊपर के भाव पे अटकने की जगह नीचे के भाव पे सही टाइम पे बाई करेंगे तो अच्छा खासा पैसा आपका यहाँ पर बनता हुआ नजर आएगा। एज वेल एज अब यहाँ पर हम बात करते हैं दूसरा, दूसरे स्टॉक्स की, दूसरे यहाँ पर इंडेक्सेस की। तो दूसरा इंडेक्स यहाँ पर है हमारा nifty IT। nifty IT में हम अगर देखें तो यहाँ पर नैस्डैक को एक बार देख लेते हैं कि नैस्डैक किस तरीके से बिहेव कर रहा है। ओके, तो नैस्डैक यहाँ पर आप देख सकते हैं आ, ऐसे ही चलता हुआ नजर आ रहा है, कुछ खास यहाँ पर मूवमेंट नहीं है, ना ही गिर रहा है ना ही भागता हुआ नजर आ रहा है, सेम एज it is. हम देखें यहाँ पर एक सपोर्ट था जो इसने सपोर्ट को यहाँ पर क्या कर दिया है, तोड़ दिया है, और यहाँ पर एक और सपोर्ट यहाँ पर नजर आ रहा था ये वाला, उस सपोर्ट को इसने हेल्ड कर लिया है। अगर उनतीस हजार जो आज का लो है उनतीस हजार एक सौ तिरपन का, इसे तोड़ देता तो याद रखिए अगला सपोर्ट इसका अट्ठाईस हजार पाँच चार सौ इकतालीस का बनेगा। बट जैसे ही यहाँ पर इसे और ऊंचाई पे जाने के लिए ओके क्या करना है, इस लेवल को निकालना है वो जरूरी है तीस हजार का, जो कि मुझे लगता है इस बार निकालेगा, थोड़ा सा टाइम जरूर लेगा बट निकालेगा।
और इसके बाद एक और लेवल यहाँ पर 30,507 का, और अगर ये लेवल निकलेगा तो याद रखिए nifty IT में एक रैली होती हुई नजर आएगी। तो आप ऐसे स्टॉक्स को चुनिएगा जो nifty IT के बेहतरीन नंबर प्रोवाइड कर रहे हैं, वो शेयर यहाँ पर और ज्यादा तेज भागते हुए नजर आएंगे। तो nifty IT की तरफ आपको ध्यान देना है। nifty फार्मा देख लेते हैं। nifty फार्मा देखिए अब एक ऐसा कैंडिडेट है जो यहाँ पर भागता हुआ नजर आएगा। अगर किसी ने कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न देखा होगा तो यहाँ पर याद रखिए एक सेलिंग कैंडल बन रही थी जो यहाँ पर गिरता हुआ नजर भी आया है। बट याद रखिए जो यहाँ पर नीचे आया है एक सपोर्ट लेता हुआ नजर आया है अच्छी जगह पर, तो यहाँ पर एक सपोर्ट है। अब यहाँ से MARKET दोबारा ऊपर जाती हुई दिखाई देगी, तो फार्मा स्टॉक्स की तरफ ध्यान दीजिएगा क्योंकि फार्मा स्टॉक्स यहाँ से भाग भाग सकते हैं। बट अगर यहाँ से गिरा तो फार्मा स्टॉक्स यहाँ पर फिर दोबारा गिरते हुए नजर आ सकते हैं। तो फार्मा स्टॉक्स की तरफ आपको क्या करना है, ध्यान रखना है और इंडेक्स की तरफ ध्यान रखना है, क्योंकि इंडेक्स गिरा तो फार्मा भी गिरता हुआ नजर आएंगे stocks. Nifty auto, Nifty auto ने एक हाई बनाया, ओके, और उसके बाद यहाँ पर लगातार गिरावट है। अगर मैं यहाँ पर सपोर्ट की बात करूं, याद रखिए ये एक बेहतरीन सपोर्ट बनता हुआ नजर आ रहा है, कितने का, बारह हजार तीन सौ सड़सठ के आसपास का। जब तक ये कायम है तब तक आपको डरने की जरूरत नहीं है। बट अगर बारह हजार तीन सौ सड़सठ ये लेवल जैसे ही तोड़ेगा तो याद रखिए चीजें नीचे आती हुई दिखाई देगी। और क्यों? क्योंकि यहाँ पर डबल टॉप भी बनता हुआ नजर आ रहा है और मैंने हमेशा देखा है जब भी ऐसा चार्ट पैटर्न होता है तो यहाँ पर गिरता हुआ नजर आ रहा है। बट nifty auto जितने भी स्टॉक्स है सारे मोस्टली अच्छे रिटर्न देते हुए नजर आ रहे हैं। तो यहाँ पर शायद यहाँ पर टच करके दोबारा एक हाई बनाता हुआ नजर आ सकता है। तो ऑटो में मैं अभी पॉजिटिव हूँ फिलहाल में, बट अगर यहाँ से नीचे आता है तो एक बड़ी गिरावट भी देखने को मिल सकती है। तो MARKET में कभी भी कुछ भी हो सकता है, तो इसलिए हमें उसी तरीके से यहाँ पर बिहेव भी करना है। nifty Metal अगेन इसने एक हाई बनाया, बट याद रखिए ये यहाँ जो हाई है मुझे थोड़ा सा देखिए Metal से रिलेटेड कुछ अच्छी न्यूज़ भी आती हुई दिखाई दी है, बट मैं सारी न्यूज़ को अभी एक्चुअली दरकिनार दरकिनार कर रहा हूँ, ओके। बट फिर भी आप अगर चाहे तो उसे रैली को यहाँ पर एंजॉय करिए जो यहाँ पर होती हुई नजर आ रही है, बट एक स्टॉप लॉस के साथ कि 6320 के आसपास का स्टॉप लॉस लगा लीजिए। चीजें जब तक यहाँ तक है ठीक है, इसके नीचे आई तो दोबारा यहाँ पर एक गिरावट होगी, अदरवाइज ऊपर की तरफ आपके लिए पूरा का पूरा यहाँ पर खुला खुला हुआ है। nifty Metal ये हो गया। इसके अलावा nifty fmcg देख लेते हैं। nifty fmcg ने एक हाई बनाया, बट कुछ स्टॉक्स ही भागते हुए नजर आ रहे हैं, बाकी स्टॉक्स यहाँ पर कुछ ऐसा खास चमत्कार करते दिखाई नहीं दे रहे हैं, ओके। तो nifty fmcg एक साइडवेज ही चल रहा है, जब तक यहाँ पर है ठीक है, अदरवाइज यहाँ पर एक डबल टॉप बन रहा है। अगर इसकी ये जो नेकलाइन जो इसका सपोर्ट है अगर वो टूटता है तो nifty जो एफएमसीजी है वो एक बेहतरीन तरीके से यहाँ पर गिरता हुआ नजर आएगा, और जो वो सपोर्ट कितना है वो सपोर्ट लगभग तैंतालीस हजार के आसपास है, तो हमें यहाँ पर भी ध्यान देना है। तो ये कुछ इंडेक्सेस है, कुछ यहाँ पर nifty small cap midcap और लार्ज कैप है जो मैंने आपको बताया है। इस तरीके से ही ये बिहेव करते हुए नजर आएंगे। और ये सारी चीजें किस तरीके से देखते हैं, किस तरीके से कैंडल आने पर हम बेचते हैं, किस कैंडल्स के बेसिस पे खरीदते हैं, वो सारी चीजें यहाँ पर बेसिक्स टू एडवांस जब टेक्निकल सिखाया जाएगा सब सिखाया जाएगा। रिसर्च फंडामेंटल सब इंक्लूड है।
One two one fifteen thousand की क्लासेज है, थ्री मंथ्स की प्रैक्टिकल लर्निंग दी जा रही है। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, इन नंबर पे कांटेक्ट करके आप इन कोर्स को बुक करा सकते हैं। और जैसे ही मेरा बैच, अ, यहाँ पर खत्म होगा, दूसरा आपको यहाँ पर, अ, फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व के हिसाब से यहाँ पर ले लिया जाएगा और अच्छी खासी क्लास दोबारा शुरू कर दी जाएगी। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक comment share, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much, God bless.